हेलो बरण, अमेतवारी, परमेतवारी.net और ये है SEO Last Month का August एपिसोड, बीते दो साल से हम हर महीने आपके लिए लाते हैं, एक Monthly Bulletin जो आपको पिछले एक महीने की SEO News, Views और अपडेट से वाकिफ कराता है सिर्फ 10 से 12 बिनेट में बिना किसी destruction के ताकि आपको पूरे महीने, सै वालो ना खरना पड़े। कि अगर कुछ अच्छा कर रहे हो तो English में ही करो, now I'm not against English, people doing SEO cannot be against English, but it's just ये है कि मज़ा जो होता है वो अपनी language में आता है, दोस्त को साला बोलने में जो मज़ा है वो ब्रो बोलने में नहीं आता है, सिर्फ comfort की बात है, वरना हर language सिर्फ एक माध्यम है, एक बात को दूसर जुलाई को broad core update को roll out करना शुरू किया, ये broad core update June, broad core update का second part है, now in core updates के बारे में Google की तरफ से details नहीं आती है, so कोई भी official information नहीं है कि क्या change हुआ है या किस बारे में update थी, but हमने June core update के बाद एक वीडियो किया था, जिसमें broad core updates के बारे में बात की गई थी, क्या होती है, ये करना चाहिए, इस वीडियो का link अभी आपको उपर शाकता हुआ दिखाई दे रहागा, top right corner में आप देख सकते हैं, अगली खबर है, Microsoft Ads से 7 जुलाई की, 7 जुलाई को Microsoft Ads ने responsive multimedia ads launch किये, जो बेंग search results page में कुछ इस तरह से दिखाई देते हैं, ये नया ad format अभी सिर्फ 13 countries में available है, जो हैं United States, Canada, United Kingdom, Ireland, Australia, New Zealand, India, Indonesia, Malaysia, Philippines, Singapore, Thailand and Vietnam, इन ads के लिए advertisers को अपने assets यानि की images को कुछ size variation में upload करना होगा, इसके बाद Microsoft search results page में अलग-अलग location पर आपके दिऊ ही headline या site links के साथ में आपकी दिऊ ही images को use करके कुछ इस तरह के ads दिखाएगा, ये काफी अच्छे भी में अच्छे लगते हैं, बट इस तरह से ये जो organic search results में दिखाई दे रहे हैं, मुझे नहीं लगता है कि Google इस तरह के ad format search results page में अपनी तरफ से कभी भी लाएगा, बट who knows, अगली खबर है 9 July की Google की तरफ से, Google के John Mueller ने Office R session में बताया कि Google अब soft 404 को desktop और mobile से अलग-अलग detect कर अलग-अलग तरीके से टेस्ट करेगा, इसके बाद soft 404 का count दिखाएगा, इस पूरे वीडियो का link अभी आपको नीचे description में मिलेगा, इसके बाद आते हैं 12 July पर, 12 July को Microsoft Ads ने ads में video extension को launch कर दिया, जो कुछ इस तरह से दिखाई देंगे, मतलब आपके ads search results में दिखाई दें इन video extension में जो video use करना चाहते हैं, आप वो कम से कम 6 seconds और जादा से जादा 120 seconds का होना जरूरी है, एक second कम या जादा नहीं चलेगा, वीडियो MPEG 2, MP4 और MOV format में होगा तो सबसे अच्छा रहेगा, वरना किसी भी तरह के video format को Microsoft चला लेगा, आपके videos 16 by 9, 9 by 16 या 1 by 1 के expect ratio में हो सकते हैं, simple language पर कहें, तो landscape, portrait और social media post के style में हो सकते हैं, आपके video के resolution minimum 120 by 120 pixel होना चाहिए, बट Microsoft recommend करता है कि 720 by 720 pixel का resolution होना चाहिए, 120 by 120 pixel resolution के camera Amazon पर भी नहीं मिलते हैं, ये Microsoft का कुछ नया high-tech ultra low resolution camera होगा, जो शायद वो खुदी मेशने वाले हैं, या फिर ये technical specification लिखने वाला time काफी time से lockdown में है, anyway, video के size को लेकर भी limit है 10 GB, maximum limit है ये, आप 10 GB से बड़ी video file को video extension के लिए upload नहीं कर सकते हैं, again my question is कि वो कौन सा genius है जो 120 seconds के video को 10 GB में render करेगा, ऐसा नहीं है कि ये technically impossible है, आप MOV format में achieve कर सकते हैं, या कुछ नहीं तो Microsoft का अपना AVI format है उसमें render कर लीजिए, पका 10 GB से ज्यादा निकलेगा, anyway, last और सबसे important point ये है, कि ये video extensions desktop और laptop devices के लिए worldwide available हैं, लेकिन mobiles के लिए अभी ये सिर्फ US में available हैं, 12 जुलाई की ही अगली खबर है Google Search Console की तरब से, 12 जुलाई को Google ने Search Console में जो AMP Pages के report आती है, उसमें errors के debugging के information के direct links देना शुरू कर दिया, इस से अब आपको किसी खास error के solution को ढोड़ने के लिए ज़्यादा तकलीफ नहीं उठानी पड़ेगी, AMP के बारे में अभी एक video हमने हाल ही में किया था, जिसे आप देख सकते हैं, इस link पर जाकर अभी आपको उपर टॉपर राइट एकॉर्ण में दिखाई दे रहा होगा 13 जुलाई की अगली खबर है, GoDaddy की तरफ से, इनफाट Google की तरफ से है, लेकिन GoDaddy से related है, और GoDaddy का नाम है, पहली बार लेने का मौका मिल रहे सीरीज में तो हम लेगे, गूगल ने पिछले साल free product listings को shopping results में दिखाना शुरू कर दिया था, और फिर में महीने में Shopify की users के लि अपलोड हो जाएंगे और shopping results में free में दिखाई देने लगेंगे, वैसे अगर आप merchant center में product को manually upload करनी की process समझना चाहते हैं, या इस पारे में ज़्यादा information चाहते हैं, तो आप हमारे इस वीडियो को देख सकते हैं, लिंक या तो top right corner में होगा, या नीचे bottom description में होगा, अग post की date को genuine रखना and so on, but मैं इस news के बारे में बहुत ज़्यादा details नहीं बताऊंगा, because इस announcement को हम detail में इस वीडियो में cover कर चुके हैं, again link या तो top right corner में हैं, या description में हैं, 15 जुलाई की अगली ख़बर है Google Ads से, जिन्नोंने optimized targeting को launch किया है, ये धीरे धीरे Google Ads accounts में enable किये जा रहे settings से अलग users भी आपके ad को use कर सकते हैं, उनके पास data है अगर तो आपको अच्छा conversion मिल सकता है अगर इनसे, तो Google automatically इसे enable कर सकता है, automatically optimized targeting को enable करने का process आपको यहाँ इस page मिलेगा, 20 जुलाई को Google ने math solvers type की schema data की report को Google search console में launch करने का announcement कर दिया, math solvers type का schema data Google ने 25 March 2021 को educational websites के लिए launch क schema data को बनाने और use करने की step by step process को हमने इस वीडियो में आपको explain किया है, जिसका link अभी आपको दिखाई दे रहा होगा top right corner में या इस वीडियो के description में लेगा, 20 जुलाई को ही Google ने ad publishers के लिए, यानि कि जो ad campaign run करते हैं, उनके लिए 3 strike system announce किया, यह policy 21 सितंबर से effect में आएगी इस policy के अंदर dishonest behavior यानि कि धो खतरी वाले जो ads होते हैं, unapproved substances यानि कि ऐसी चीज़ें जिसके बारे में Google ads accept नहीं करता है, और dangerous products या services यानि कि ऐसी service जो खतरनाक, ऐसे products जो खतरनाक हैं, ऐसे ad run करने वाले accounts को पहले एक warning मिलेगी, आपका वो ad हटा दिया जाएगा, लेकिन account को कोई नुपसान नहीं होगा, इस warning के मिलने के 30 दिन के अंदर ही अगर आप फिर से उसी policy को वालेट करते हैं, तो first strike मिलेगी, जिसमें आपका ad हटा दिया जाएगा, और आपके account को 3 दिन के लिए disable कर दिया जाएगा, hold पर कर दिया जाएगा, अगर फिर भी same policy को कोई account 90 days क अंदर again violet करता है, तो account को 7 दिन के लिए disable कर दिया जाएगा, और ads हटा दिया जाएगे, ये second strike होगी, और second strike के 90 days के अंदर अगर policy violet अगर आप फिर से करते हैं, again, तो आपके account को permanently disable कर दिया जाएगा, और ad obviously हट जाएगा, ये third strike होगी, अगर आप इन strike से बचने के लिए लांच किया गया है, but who knows, internationally भी लांच कर दिया जाए, इस deal section के बारे में भी हमने एक detail में वीडियो किया है, already, कैसे deal pages को बनाना चाहिए, क्या best practices रहेंगे, ये सब आपको इस वीडियो में जानने को मिलेगा, जुलाई महिने में Google में दो bug भी दिखाई दिये, जो थे SERP में review snippets का ना दिखाई देना, और soft 404 की errors Google Search Console में कुछ ज्यादा दिखाई देना, 22 जुलाई को Google ने review snippet वाले issue को acknowledge किया, और 23 जुलाई को soft 404 issue को उन्होंने accept किया, इसके बाद आती है 26 जुलाई, 26 जुलाई को Google ने link spam update को rollout करना शुरू कर दिया, link spam update ऐसी websites को manual और algorithmic penalty देगी जो affiliate और guest post में sponsored relation attribute को use नहीं कर रहे हैं, ये penalty incoming और outgoing दोनों तरह की links पर दी जाएगी, इस update के बारे में हमारे दो काफी detail वीडियो हैं जिने आप देख सकते हैं, 27 जुलाई को Google Ads ने announce किया कि अगर किसी account के ads इंडिया में दिखाये जा रहे हैं, लेकिन उस account का billing address इंडिया मे जो इंडिया regulatory operating cost होगी, ये आपके budget से extra होगा, तो अगर आप 100 डॉलर के ad चला रहे हैं, तो आप से Google 102 डॉलर लेगा, बट ये सभी advertisers को नहीं देना होगा, ये सिर्फ उनहीं को देना होगा, जिनका billing address इंडिया में नहीं हैं, लेकिन ads इंडिया में शो किये जा रहे हैं, य एक October 2021 से applicable होगे, 27 जुलाई की अगली खबर है Instagram से, Instagram ने announce किया है कि under age users, यानि कि जिनकी उमर legal age limit से कम है, यानि कि इंडिया में जैसे 18 साल होती है, उन्हें interest या दूसरे apps और website पर activities के base पर advertising के लिए कोई भी advertiser target नहीं कर पाएगा, Instagram के हिसाब से ये गंभीर कदम कच्छी उ जबानों की privacy को बचाने के लिए उठाया जा रहा है, लेकिन खुद Instagram इन ही कोमल बच्चों को नाचने गाने के लिए रील की सुविदा देता है, जो privacy Instagram ads में बचाएगा, बच्चे उसे रील में जाकर वड़ा देंगे, और इसी के साथ इस महीने की, I mean, last महीने की news, views और updates क सिलसला खतम होता है, हमेशा की तरह, अगर हम कुछ नहीं कवर कर पाएं, कुछ भूल गए हैं, तो आप हमें कमेंट से मताइए, अगर आपको कोई टिप मिल दी है, तो आप मुझे Twitter पर बता सकते हैं, my Twitter handle is Team Amitwari, thank you so much watching this video, my name is Amitwari for Amitwari.net and I will see you next time, take care.